Hello everyone, how are you guys? I really hope you all are doing well. तो आज की video जैसा आप देख सकते हो हमारी chemistry के सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं जो SSC CGL 2023 के Tier-1 में हम लोगों से पूछे गए हैं। तो आज के सारे क्वेश्चंस हम यही सब हम देखने वाले हैं कि कितने क्वेश्चंस हैं जो क्लासेस से आए हैं, कितने क्वेश्चंस हैं जो आपके ऐसे क्वेश्चंस इस पॉइंट ऑफ व्यू से थे जो अटकेंगे ही अटकेंगे, क्योंकि इस बार अगर आप नोटिस करोगे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस डीप कंसेप्ट से काफ़ी आए हैं, टू द पॉइंट क्वेश्चंस नहीं पूछे गए, घुमा के क्वेश्चंस काफ़ी पूछे गए हैं। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। लेकिन video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम हमने प्लेलिस्ट आपके लिए यूट्यूब पर अलग अलग बना दी हैं। इसी के साथ चैनल एसएससी के रिगार्डिंग सबसे पहले अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ प्लेलिस्ट जैसा मैं आपको अभी बता भी रही थी कि हमने हर चीज़ की करंट अफेयर्स से लेकर Computer crash courses सभी की आपकी प्लेलिस्ट बना दी है। आप आज ही एप्लीकेशन को डाउनलोड करके, rbe एप्लीकेशन को डाउनलोड करके जो अलग अलग बैचेज हैं जिसके बारे में मैं आपको video के एंड पे बताने वाली हूँ, आप उनमें एनरोल कर सकते हैं। हर चीज़ के लिए एक सेपरेट बैच है। साथ ही अगर आपको सभी सब्जेक्ट्स में फोकस करना है तो उसके लिए एक हमारे पास ऑफिसर बैच है जिसके बारे में मैं आपको एंड पे बता दूंगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। When did Linus Carl Pauling receive Nobel Prize in Chemistry for his research into the nature of chemical bond and its applications to the elucidation of the structure of complex substances? Linus Carl Pauling को रासायनिक आबंध की प्रकृति और जटिल पदार्थों की संरचना की व्याख्या के लिए, तो पहली चीज आपको जो पता लगी कि जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स हैं, कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस हैं, उनके स्ट्रक्चर के बारे में सबसे पहले किसने बताया? लिनस कार्ल पॉलिंग ने बताया। उनको नोबेल प्राइज मिला है chemistry का इस चीज के लिए, और उन्होंने इस चीज को नोबेल प्राइज उनको जो मिला है वो कब मिला? उन्नीस सौ चौवन में, 1954 में उनको वो प्राइज मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Dash is the process of complete और इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन और hydrolysis of fats and oils when exposed to air, light, moisture और बैक्टीरियल एक्शन that spoils food. यानी हवा, प्रकाश, नमी या भोजन को खराब करने वाली वो क्रिया जिसमें वसा और तेल के संपर्क में आने पर, असल में क्या पूछ रहे हैं आपसे कि वो कौन सी प्रोसेस है जिसमें जो खाने में तेल होता है, फैट होता है, वो रिएक्शन करेगा और खराब हो जाएगा। तो आपने पढ़ा भी है, क्लास में समझाया भी है, उसको हम बोलते हैं रेंसिडिफिकेशन यानी विकृति गंधन। What will be the atomic atomic number of an element X which is placed in second period and group 17? एक तत्व X है, उसकी परमाणु संख्या क्या होगी अगर उसमें दो आवृत हैं? देखो आवृत यानी पीरियड का मतलब क्या है कि दो शेल्स हैं।
ग्रुप है सत्रह, तो सत्रह ग्रुप का मतलब है सबसे बाहर हो गए सात इलेक्ट्रॉन, तो अंदर वाले में आपको पता है दो ही होते हैं, तो दो और सात, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना हो गया, कुल इलेक्ट्रॉन कितने हैं नौ, तो इसका एटॉमिक नंबर नौ हो गया। From which Latin Latin word is the S block element calcium derived? जो एस ब्लॉक का एलिमेंट है कैल्शियम, उसे कौन से लेटिन शब्द से हमने उसकी व्युत्पत्ति की है? तो इसका आंसर है कैलेक्स। कैलेक्स के नाम से कैल्शियम की उत्पत्ति हुई है और लेटिन लैंग्वेज का ये वर्ड है। फिफ्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, which German chemist and physicist propose that an aromatic compound must have an odd number of pairs of electrons which can mathematically be written as 4n plus 2। देखो मैं आपको ये बता देती हूँ, जो एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं यानी जो आपके एरोमेटिक यौगिक हैं उनके अंदर जिनमें बेंजीन होता है नॉर्मली, बेंजीन तो आप समझते हो ना, तो ये कौन से साइंटिस्ट ने बताया था कि इनके अंदर हमेशा विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन के युग्म होते हैं और कितने आप टोटल जो इलेक्ट्रॉन्स हैं आप इस फॉर्मूले से बता सकते हो। एन की वैल्यू जीरो पुट करोगे, वो डिपेंड करता है कितनी बेंजीन रिंग है, कितनी बेंजीन है उसमें आप एन की वैल्यू पुट करोगे आपको इलेक्ट्रॉन्स पता लग जाएंगे। तो वो कौन सा साइंटिस्ट था? तो वो साइंटिस्ट थे आपके एरिच हकल। हकल रूल इसको बोलते हैं, तो Erich Huckel. Trichloromethane is better known as, trichloromethane का एक और नाम है, उसको क्या बोलते हैं? देखो मीथेन होती है सी एच फोर, अब आपने क्या करा, तीन क्लोरीन डाल दिए, तो आपने तीन हाइड्रोजन हटा के तीन क्लोरीन डाल दिए, तो C H C L three, इसको आप C H C L three की तरह लिखते हो, इसका दूसरा नाम क्या है, ये है आपकी chloroform. Which element of group 17 has two isotopes, masses 35 and 37। अगर आपने क्लासेस पढ़ी होंगी ना, 35 मास देख के आपको पता लग जाएगा क्लोरीन की बात कर रहे हैं, क्लोरीन का ही द्रव्यमान जो होता है वो 35 होता है। खैर इन्होंने बोला सत, और क्लोरीन आता भी ग्रुप 17 में है, सत्रहवें समूह में आता है, तो इन्होंने बोला बताओ सत्रहवें समूह के कौन से तत्व के दो आइसोटोप्स, दो समस्थानिक मिलते हैं जिनका जो मास है वो आपका 35 और 37 है। 35 वाला जो है वो इतने परसेंटेज में मिलता है और 37 वाला इतनी परसेंटेज में, तो इसका आंसर क्या हो गया, chlorine. What is the product formed when C H three C H two O H, ये क्या है C H three C H two O H, ये C two H five O H है, इथेनॉल, एल्कोहल है। ये अगर रिएक्शन करेगी ऑक्सीजन के साथ तो क्या बनेगा, आपको मैं बता दूं, अगर कार्बन का कोई भी प्रोडक्ट रिएक्शन करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी बनता ही बनता है। तो आपसे पूछा है कि बताओ क्या बनेगा, तो इसका जो आंसर होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड होगा, वाटर होगा, हीट और लाइट। CO2 और वाटर तो बनेगा ही बनेगा, साथ में हीट और लाइट।
Which of the following chemicals is used as a preservative to slow browning and discoloration of foods and beverages during preparation, storage and distribution? यानी इनमें से कौन सा केमिकल है जो आप यूज करते हो किस लिए? जो खाद्य पदार्थ हैं और पेय पदार्थ हैं, खाने वाली चीजें हैं, पीने वाली चीजें हैं, उनकी तैयारी अगर आप उनको बना रहे हो, उनको स्टोर कर रहे हो, भंडारण कर रहे हो, वितरण, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, तो उनके जैसे ब्राउन कलर के हो जाते हैं वो, आप एप्पल काट के रखो, एप्पल ब्राउन कलर का हो जाएगा, उस चीज को रोकने के लिए, मलिनीकरण को धीमा करने के लिए, यानी उसके डिस्कलरेशन को कम करने के लिए आप क्या यूज करते हो? तो हम यूज करते हैं sulphites. The chemical formula of propene is, देखो प्रोप है मतलब तीन कार्बन होंगे, ईन का मतलब एल्कीन है, डबल हाइड्रोजन होंगे, C three H six is the correct formula. Which sodium compound is most popular additive to various items such as sauce, salad dressings and beverages for its preservative action? Sodium का कौन सा कंपाउंड है, कौन सा यौगिक है जो अपनी परिरक्षक क्रिया यानी वो खाने को बचाता है, उसको खराब होने से बचाता है, तो उसके लिए उसी वजह से हम सॉस में डालते हैं, सलाद में डालते हैं और जो बेवरेजेस हैं, जो पीने वाली चीजें हैं उनमें हम डालते हैं, तो वो हो गया आपका सोडियम बेंजोएट। ये अचार में भी डलता है। Identify the element that does not belong to group one of the periodic table. देखो ग्रुप वन में कौन से हैं? लीना करे रब से फरियाद। आपने देखा होगा हाइड्रोजन हम कभी भी इन्वॉल्व नहीं करते, तो हाइड्रोजन कभी भी, असल में हाइड्रोजन रखा हुआ है ग्रुप वन के ऊपर, पहले समूह के ऊपर रखा हुआ है, पर जब भी हम पहले समूह की बात करते हैं हम हाइड्रोजन को इन्वॉल्व नहीं करते। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन पे आज तक कंफ्लिक्ट है, लड़ाई है। हाइड्रोजन एक अकेला ऐसा एक एलिमेंट है जिसको आप ग्रुप वन यानी पहले समूह और सत्रहवें समूह दोनों में से किसी के भी ऊपर रख सकते हो, ग्रुप वन या ग्रुप सेवनटीन किसी के भी ऊपर आप रख सकते हो, क्योंकि वो दोनों की प्रॉपर्टी शो करता है। तो हाइड्रोजन को कभी भी इन्वॉल्व नहीं करोगे। Dash is naturally occurring compound with formula C six H five two C O, यानी इनमें से कौन सा कार्बनिक यौगिक है जिसका ये फॉर्मूला है, तो आपको नाम बताना है। तो ये है आपका बेंजोफिनोन। बेसिकली है क्या, ये C six H five benzene है, तो दो बेंजीन रिंग है और ये सी ओ ग्रुप से जुड़े हुए हैं, तो ये एक कीटोन बन गया, तो बेंजोफिनोन जो है इसका नाम हो गया। What happens to the atomic size as you go down in the group, ये पढ़ा रखा है कि अगर समूह में नीचे जाओगे तो परमाणु के आकार पर क्या होता है, वो बढ़ता है, क्योंकि जैसे जैसे नीचे जा रहे हो एक नया शेल जुड़ता जा रहा है, तो it increases. Which of the following is the correct Lewis structure of O three? Lewis संरचना बताओ ओजोन की, इनमें से बिल्कुल ठीक संरचना कौन सी है? तो मैं आपको बता दूं इनमें से बिल्कुल ठीक संरचना जो ओजोन है, ऑक्सीजन पर दो पेयर होते हैं।
ये बिल्कुल सही संरचना है, एक डबल बॉन्ड होगा, एक सिंगल बॉन्ड होगा। ऑब्वियसली बात है, आप टोटल इलेक्ट्रॉन्स काउंट करके देख लो, आठ होने चाहिए। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, इसके आठ पूरे हैं। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, इसके भी आठ पूरे हैं। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, एक बॉन्ड में आठ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये है आपका ऑप्शन डी, यानी डी किसमें आ रहा है, डी में ही आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the approximate amount of silica present in cement is. Cement में कितना सिलिका प्रेजेंट होता है? रटने वाली चीज है प्रॉपर, लगभग 17 से 25 परसेंट के बीच में आपका सिलिका होता है सीमेंट में। Which of the following is a highly electropositive element? इनमें से कौन सा अत्यधिक विद्युत धनात्मक तत्व है, यानी मेटल है, धातु है, that readily gives up an electron, जो एकदम से अपना एक इलेक्ट्रॉन खो देता है ताकि एक स्टेबल आपको एक आराम से उसको एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन मिल जाए, एक स्थायी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मिल जाए। तो आपको बस ये बताना है कि कौन सा ऐसा मेटल है जो एक इलेक्ट्रॉन खोता है। नाइट्रोजन नॉन मेटल है, ऑक्सीजन नॉन मेटल है, अधातु है, क्लोरीन अधातु है, सोडियम ही आपका बचा हुआ ऑप्शन है। Who discovered that diborane reacts with aldehydes and ketones to produce dialkoxyboranes which are hydrolyzed by water to produce alcohols? आपको पता है अभी तक ना टेंथ क्लास तक की साइंस सबसे ज्यादा पूछता है एसएससी, लेकिन इस बार एग्जाम में इलेवेंथ और ट्वेल्थ की साइंस के बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं और ये उन्हीं में से एक है, और जो इतने डीप में से पूछे गए हैं कि आपको प्रॉपरली शायद चैप्टर पढ़ने पड़े। तो मेरा तो रिकमेंडेशन ये है कि ऐसे क्वेश्चंस सिर्फ आप लोग नहीं छोड़ोगे, मैक्सिमम सभी लोग छोड़ेंगे, क्योंकि अगर आप एग्जाम भी दे रहे हो, ग्रेजुएशन के बाद एग्जाम दे रहे हो, ये बहुत कम बच्चों को याद रहने वाला है। तो इन्होंने बोला इनमें से किसने ये खोज की थी कि जो डाईबोरेन है वो एल्डिहाइड और कीटोन के साथ अभिक्रिया करते हैं और डाई एल्कोक्सीबोरेन बनाते हैं, जिसका जल द्वारा जलीय अपघटन होने पर अल्कोहल बनता है, यानी इससे क्या बन जाएगा, अल्कोहल बन जाएगा। तो ये खोज किसने की थी? तो ये खोज की थी एच सी ब्राउन ने। What is the percentage composition of the element H2SO3? इनका परसेंटेज, प्रतिशत संगठन निकालना है। तो प्रतिशत निकालना वैसे बहुत ज्यादा आसान है। इनका पहले मास निकाल दो H2SO3 का। दो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन का एक होता है। सल्फर की बात करूं तो इसका होता है बत्तीस, ऑक्सीजन का होता है सोलह, लेकिन यहाँ तीन है तो अड़तालीस। ठीक है, अब अगर हाइड्रोजन की बात करते हैं तो हाइड्रोजन की परसेंटेज कैसे निकालोगे? दो हाइड्रोजन है, यानी दो इनका जो है आप कह सकते हो इसका मास है अपॉन 82 इंटू हंड्रेड। ठीक है, आपका जो आंसर आएगा अगर आप इसको सॉल्व करोगे, आप फटाफट से सॉल्व करके भी देख सकते हो।
आप इसको सॉल्व करोगे लगभग 2.5% आपका आंसर आएगा। तो 2.5% हाइड्रोजन हो गई। इस तरीके से सल्फर का निकालोगे फिर ऑक्सीजन का निकालोगे, आपका करेक्ट आंसर आएगा option A. Fipronil, ethyl acetate, butyl, butyl aldehyde and nitrate are some common adulterates used in. यानी ये कुछ चीजें हैं जो आप मिलावट के तौर पे यूज करते हो, पर किन चीजों में, जैसे हर चीज की मिलावट की जाती है, तो जो पेप्रोनिल है, एथाइल एसीटेट है, ब्यूटिराइल्डिहाइड है और नाइट्रेट, इनकी मिलावट की जाती है आइसक्रीम में। तो ये आइसक्रीम के एडल्ट्रेंट्स है, मिलावट के लिए समान है। <clears throat> Which of the following pair of compound boiling point is correct? इनमें से कौन सा यौगिक और उसके क्वथनांक का मेल बिल्कुल ठीक है? तो देखिए ये भी रटने वाला है क्योंकि आपको कितनों के ही याद होंगे। खैर मैं आपको बता दूं, क्लोरोफॉर्म का 334 केल्विन ये बिल्कुल ठीक है, और मीथेन का 111 केल्विन, दोनों बिल्कुल ठीक हैं। तो बोथ 1 एंड 2 दोनों के दोनों का क्वथनांक बिल्कुल ठीक है। Which of the following has the highest boiling point? इनमें से सबसे ज्यादा क्वथनांक किसका होता है? तो मैं आपको बता दूं alkanes, alkenes, free carbon dioxide और एल्काइंस, इनमें से सबसे ज्यादा जो क्वथनांक होगा ट्रिपल बॉन्ड वालों का होगा, एल्काइंस का होता है। D option is the correct answer. Creaming fat and sugar, whipping egg whites और whipping heavy cream are examples of which type of leavening? वसा और चीनी का क्रीमीकरण, उनसे चीनी बनाना, जब जब हम उनको आ, फेंटते हैं गोल गोल तो क्रीम बन जाती है। अंडे का सफेदी को फेंटना या भारी क्रीम को फेंटना किस प्रकार के किण्वन का उदाहरण है? तो ये उदाहरण है आपका मैकेनिकल लीवनिंग, क्योंकि आप खुद अपने हाथ से कर रहे हो या मशीन से भी कर रहे हो तो वो मैकेनिकल एनर्जी लग रही है, यांत्रिक ऊर्जा लग रही है। Which element's atomic number in the periodic table is named Seaborgium according to notation of IUPAC nomenclature? IUPAC ना नामकरण करता है। IUPAC क्या है? International Union of Pure and Applied Chemistry. ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी कंपाउंड्स हैं, यौगिक हैं, उनको नाम देने के लिए, ऑर्गेनिक कंपाउंड को नाम देने के लिए यही रिस्पॉन्सिबल है। तो वो बोल रहे हैं बताओ कौन सा एलिमेंट है, कौन सा परमाणु है और उसका क्या एटॉमिक नंबर है जिसका जो नाम रखा है सीबोर्गियम रखा है IUPAC के अकॉर्डिंग। तो वो हो गया आपका 106, जिसका क्रमांक 106 है। A class of organic compounds that contain an oxygen between two alkyl groups. वो कौन से आप कह सकते हो कि कौन से यौगिक हैं जिनमें दो एल्काइल समूहों के बीच में एक ऑक्सीजन आता है, होता है। आप समझो दो एल्काइल ग्रुप है, फॉर एग्जांपल मीथेन से मिथाइल ले लिया और इनके बीच में बस एक ऑक्सीजन है, ये होते हैं आपके ईथर। ठीक है, तो ईथर हो गए आपके, इनको ईथर की कैटेगरी में रखते हैं।
Which of the following is a synthetic fluorinated compound which an, with an extremely stable molecular structure? इनमें से कौन सा एक अत्यधिक स्थिर आणविक संरचना वाला कृत्रिम फ्लोरीनीकृत यौगिक है जो अब तक की सबसे पावरफुल ग्रीन हाउस, मतलब आप समझो कि अब तक की सबसे पावरफुल ग्रीन हाउस जिसको माना जाता है, तो ये हो गया आपका सल्फर हेक्साफ्लोराइड SF6। ये एक आर्टिफिशियल कंपाउंड है जो ग्रीन हाउस, जिसको सबसे स्टेबल स्ट्रक्चर होता है ग्रीन हाउस का। The valency of argentic is, argentic की वैलेंसी कितनी होती है? अर्जेंटिक की वैलेंसी होती है प्लस टू। जो टू वाला ग्रुप है उसमें अगर आप आगे जाओगे तो अर्जेंटिक आ जाएगा नीचे, तो ये आपको लर्न ही करना पड़ेगा। अर्जेंटिक जो है उसकी संयोजकता कितनी होती है, प्लस टू। ट्वेंटी एट क्वेश्चन पे बात करते हैं, एक मिनट, हाँ जी। Which of the following organic compounds is synonym, uh, synonymous with olefiant gas which is used to make anesthetics, refrigerants and other chemicals? इनमें से कौन सा कार्बनिक यौगिक ओलेफिएंट गैस का पर्याय है, यानी उसी के जैसा काम करता है, जिसका आप कहाँ कहाँ यूज करते हो? आप एनेस्थेटिक्स जो कि दर्द को जो है वो खत्म करते हैं, प्रशीतक और अन्य रसायनों को बनाने के लिए किया जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है इथाइलिन। इथाइलिन का हम यहीं पर आर्टिफिशियल है, इसको हम यूज करते हैं। In which year did John Newlands propound the law of octaves? Newland ने अपनी टेबल दी थी लॉ ऑफ ऑक्टेव से, तो इनमें से कौन से साल में न्यूलैंड ने लॉ ऑफ ऑक्टेव्स जो है वो दिया था, जिसमें उन्होंने ये बताया था हर आठवें एलिमेंट की प्रॉपर्टी पहले एलिमेंट की तरह होती है। तो वो कौन से साल में उन्होंने बताया था? वो बताया था 1865 में। इसी के साथ एक और एक्स्ट्रा फैक्ट, जो न्यूलैंड की जो लॉ थी वो सिर्फ कैल्शियम तक काम कर रही थी, कैल्शियम के बाद हर आठवें एलिमेंट की प्रॉपर्टी पहले एलिमेंट की तरह नहीं थी। Which organic compound has a pleasant almond aroma that is commonly used to impart almond flavor to chocolates and baked good? यानी इनमें से कौन सा कार्बनिक यौगिक है जिसमें से बादाम की सुगंध आती है, और जब भी आपको कुछ भी बादाम का कहीं पे एसेंस डालना होता है, फ्लेवर डालना होता है, आप उसका इस्तेमाल करते हो। तो आपको मैं बता दूं ये है आपका बेंजल्डिहाइड। बेंजल्डिहाइड में से बादाम की स्मेल आती है। Dry ice, ammonium chloride, naphthalene balls and camphor. आपका जो शुष्क बर्फ है, अमोनियम क्लोराइड है, ये नेप्थलीन की गोलियां हैं, कपूर हैं, ये सभी किसके उदाहरण हैं? ये सभी हैं सब्लिमेबल सब, आ, आपके सब्सटेंसेस, ऊर्ध्वपातक पदार्थ। आपको मैं बता दूं आ, ये सभी अगर आप हवा में रखोगे तो उड़ जाएंगे, सब्लिमेट हो जाएंगे, तो ये ऊर्ध्वपातक पदार्थ हैं।
इन 1808, 1808 में whose work provide the physical picture of how compounds are formed by combination of two or more different types of atoms, यानी इनमें से किसके काम ने ये बताया था कि जब दो या दो से ज्यादा अधिक एटम्स परमाणु मिलते हैं तब एक यौगिक बनता है। तो ऐसा किसने सबसे पहले बताया था? तो वो बताया था डॉल्टन ने। डॉल्टन ने एक थ्योरी दी थी, डॉल्टन एटॉमिक थ्योरी डीएटी 1808 में, जिन्होंने बताया था कि कैसे परमाणुओं के जुड़ने पर अणु बनते हैं। In which year did Antoine Lavoisier publish methods of chemical nomenclature? Antony Lavoisier ने किस वर्ष में रासायनिक नामकरण के तरीके प्रकाशित किए, जिसके अंदर हम वो आज भी यूज करते हैं जो रूल्स उसमें है, तो वो कौन से साल में जो है वो उन्होंने प्रकाशित किए थे? तो वो प्रकाशित किए थे उन्होंने 1787 के अंदर। Choose the correct set of names, आपको इनके नाम बताने हैं कि कौन से नेम का जो सेट है वो बिल्कुल ठीक है। तो मैं आपको बता दूं ये बहुत बहुत आसान है, ये थोड़ा सा लेकिन नया होगा आपके लिए। ऑक्सीजन, जहां पे ऑक्सीजन जुड़ता है ऐसे हेट्रोसाइक्लिक रिंग में, ये है फ्यूरान। आप देख भी सकते हो तीन फ्यूरान है। ये तो ना आप थोड़ा सा एलिमिनेट भी करोगे, ऑप्शन डी तो मैं वैसे एलिमिनेट कर देती क्योंकि जब चार ऑप्शन में से अगर दो भी सेम है ना तो ज्यादातर आंसर उनमें से होता है, तो फ्यूरान हो गया। इसके अलावा अगर मैं सेकंड की बात करूं जिसमें नाइट्रोजन है, तो नाइट्रोजन वाले का नाम जो हो गया वो है पायरिडीन और इसका हो गया थायोफीन, तो इसका हो गया ऑप्शन बी। जब भी सल्फर आता है ना कहीं पर, सल्फर के साथ मैक्सिमम चांसेस होते हैं थायोवर्ड जुड़ने के। The compound in which a hydroxy group is attached to a saturated carbon atom which has two other carbon atoms, यानी एक ऐसा कंपाउंड, एक ऐसा यौगिक जिसके अंदर क्या होता है, OH ग्रुप जुड़ा हुआ है एक सैचुरेटेड कार्बन एटम से, यानी एक आ, संतृप्त कार्बन एटम से, सारे सिंगल बॉन्ड है, लेकिन इसके साथ दो दूसरे कार्बन एटम जुड़े हुए हैं, यानी एक हाइड्रोजन होगा। तो ऐसे हाइड्रोक्सी ग्रुप को या ऐसे यौगिक को क्या बोलते हैं? ऐसे यौगिक को बोला जाता है सेकेंडरी अल्कोहल, द्वितीयक अल्कोहल। अगर तीनों कार्बन होते इसको बोलते हैं टर्शियरी अल्कोहल, यानी तृतीयक अल्कोहल। चलिए अब वापस से सेम क्वेश्चन है, आपको बताना है कौन सा कंपाउंड और उसका मेल्टिंग पॉइंट का जो आ, वो है पेयर है वो बिल्कुल ठीक है। तो इसका जो अब आप खुद सोचिए, एसिटिक एसिड का 290 केल्विन, इथेनॉल का 156 प्रॉपर रटने वाला है, दोनों बिल्कुल ठीक है।
In the early 1800s, who discovered that each chemical element is made up of a unique type of atoms and the atoms differ by their mass? 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में किसने ये खोज की थी कि कोई भी रासायनिक तत्व, यानी अगर आप पानी ले रहे हो तो पानी के अंदर H और O ही हमेशा आएंगे। पानी का फॉर्मूला क्या होता है? H2O होता है ना। तो किसने ये खोज किया था कि उनके अंदर बिल्कुल सेम एलिमेंट आते हैं, सेम एटम आते हैं। तो ये अभी आपने पढ़ा एटम्स के बारे में, सबसे पहले किसने बताया था? 1808 में DAT, Dalton atomic theory, John Dalton ने बताया था। When did Dmitri Mendeleev invent the periodic table? Mendeleev ने अपनी पीरियोडिक टेबल को कब इन्वेंट किया, आपको ये बताना है। और जिसमें उन्होंने जो एलिमेंट्स रखे थे वो उनके वेट के हिसाब से रखे थे, तो वो उन्होंने जो इन्वेंट की थी 1869 में की थी। मैं आपको बता दूं मेंडलीव ने जो पीरियोडिक टेबल इन्वेंट की थी, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो बिल्कुल आधुनिक जो आवर्त सारणी है वो उसी का ही रिजल्ट है। इसीलिए जो आपकी मेंडलीव की जो आवर्त सारणी है वो काफी फेमस हुई थी आधुनिक वाली से भी। इसके अंदर इन्होंने काफी सारी चीजें रखी थी, जैसे इन्होंने बहुत सारे गैप छोड़ दिए थे, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रही है। 1869 में इन्होंने डिस्कवर किया। Which of the following statement is false? इनमें से कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है? सबसे पहला, histidine is an essential alpha amino acid and works towards growth and tissue repair. ये आपको याद होना चाहिए। हिस्टिडीन क्या है? एक अमीनो एसिड है जो ग्रोथ का काम करता है, बिल्कुल ठीक है। Histidine plays an important role in growth and repair of tissues and making of blood cells, ये बिल्कुल सेम है, तो आपको हिस्टिडीन के बारे में पता होना चाहिए। Lysine is an important role in normal growth and muscle turnover, यानी मांसपेशियां जैसे अपने आप में बदलाव लेकर आती हैं उसमें सबसे बड़ा रोल लाइसिन प्ले करता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। अगला है वेलिन। वेलिन एक नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड है, बिल्कुल गलत, वेलिन भी एक अमीनो एसिड है, तो ये जो हो गया आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Which of the following soluble fibers in fruits is used as a thickener in cooking and baking? इनमें से कौन सा फलों में पाया जाने वाला एक केमिकल है, एक जिसको आप जब भी कुछ बना रहे हो, पका रहे हो, उसमें गाढ़ा करने के लिए हम चीजें यूज करते हैं, यानी जो कंसिस्टेंसी वो थोड़ी बढ़ जाए, वो थोड़ा गाढ़ा हो जाए, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं, तो वो है आपका pectin. Identify the correct statement about Newlands law of octaves. Newland law of octaves के बारे में आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। चलिए बात करते हैं। सबसे पहला, उन्होंने सबसे पहले सबसे हाईएस्ट एटॉमिक मास से शुरू करा जो हाइड्रोजन था, ये तो गलत हो गया। हाइड्रोजन का एटॉमिक मास सबसे कम है, जो परमाणु द्रव्यमान है सबसे कम है। He started with hydrogen and ended at aluminium, ये भी गलत हो गया, एल्यूमिनियम पे खत्म नहीं हुए थे। He started with highest with element with lowest atomic mass hydrogen and ended at thorium, ये बिल्कुल सही है। हाइड्रोजन से शुरू करा और थोरियम तक रुके, पर एप्लीकेबल कहां तक थी, उनका रूल फॉलो कहां तक हो रहा था, कैल्शियम तक, तो ये बिल्कुल उनकी करेक्ट स्टेटमेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Identify the last element from fifth period. Fifth period से लास्ट एलिमेंट का आपको आ, बताना है कि वो कौन सा है। फिफ्थ पीरियड का मतलब क्या है, आप खुद सोचो कि पाँच शेल्स होंगे और लास्ट है, लास्ट का मतलब क्या है, एक आपकी नोबल गैस होगी, अक्रिय गैस होगी। तो रुबिडियम एक नोबल गैस है ही नहीं, ये एलिमिनेट हो गया। हीलियम नहीं है, यट्रियम नहीं है, तो क्या बचा, जेनोन बचा। Xenon is the correct answer. Which of the following group elements are called chalcogens? I think कितनी बार मैंने आपको बताया होगा, ग्रुप 16 सोलहवें ग्रुप के समूह को हम चेल्कोजेंस बोलते हैं। What is the name of metallic radioactive trans uranic element with atomic number 101 in the actinide series discovered in 1955? तो बेसिकली प्रॉपर पर्टिकुलर क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया है, इन्होंने पूछा 1955 में खोजे गए एक धात्विक रेडियोधर्मी परा यूरेनियम तत्व का नाम क्या है जिसका एक्टिनाइड श्रृंखला में जो परमाणु क्रमांक है वो 101 है। तो ये है आपका मेंडलीवियम, ये रटना ही पड़ेगा। Identify the element that does not belong to period 6 of modern uh, uh, period 6 of modern periodic table, यानी उस तत्व की पहचान करो जो कि छठे आवृत में नहीं आता। देखो अगर आप इन सब पे ध्यान दोगे ना, आपने एक से लेकर 20 तक आपको मैंने याद करा रखे हैं और सिलिकॉन उन्हीं में आता है, प्लेटिनम, टंगस्टन और रीनियम उनमें नहीं आता। तो ऑड वन आउट सिलिकॉन, ये सिलिकॉन आपका पीरियड 6 में नहीं आता। Lanthanides are also called as, lanthanides का एक और नाम है, क्या बोलते हैं इनको, रेयर अर्थ मेटल्स, दुर्लभ मृदा तत्व इन्हीं को बोला जाता है। Which of the following elements has variable valency, इनमें से कौन सा तत्व ऐसा है जिसकी परिवर्ती संयोजकता होती है, यानी जो एक से ज्यादा वैलेंसी शो करता है, वो है आपका आयरन। आयरन प्लस टू वैलेंसी भी शो करता है, प्लस थ्री वैलेंसी भी शो करता है। In which year did an English scientist named Michael Faraday discover benzene in the illuminating gas? कौन से साल में माइकल फैराडे ने प्र, ये प्रदीपक यानी जो चमकता है उस गैस में बेंजीन की खोज की थी? तो ये की थी 1825 में। आप देख रहे हो जो ईयर आ रहे हैं वो कैसे याद होंगे। पहली चीज तो ये है कि ये बहुत अनसर्टेन है कि किस चीज का ईयर आपसे पूछ ले, कौन से एक्सपेरिमेंट का ईयर पूछ ले, लेकिन यहाँ पे जो आ रहे हैं वो काफी अच्छे से कर लीजिएगा, क्योंकि सिर्फ सीजीएल की बात नहीं कर रहे हैं, अभी जितने भी एग्जाम्स आने वाले हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। Which of the following is incorrect about granite? Granite के संबंध में कौन सा कथन बिल्कुल गलत है? तो चलिए करना शुरू करते हैं। सबसे पहला, it is compose mainly of, <clears throat> ये वैसे ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, कर लेते हैं।
ग्रेनाइट जो बना होता है, मैं बता भी दूं आपको, क्वार्ट्ज और फेल्डस्पार का बना होता है और थोड़ा अमाउंट मिका का होता है, बिल्कुल ठीक है। ग्रेनाइट आपके कॉन्टिनेंटल क्रस्ट में, महाद्वीपीय पर्पटी में सबसे ज्यादा यही मिलता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। दीज आर इग्नियस रॉक्स, ये बिल्कुल इग्नियस रॉक्स हैं जो आग्नेय शैल हैं, जो लावा से जब आ, लावा ठंडा होता है तब ये बनती हैं, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। It is most common sedimentary rock, ये गलत है, सेडिमेंट्री रॉक नहीं है, ये अवसादी शैल नहीं है। सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं जो सतह के ऊपर सतह जमती जाती है और तब बनती हैं। A natural process of mechanical disintegration or chemical decomposition of the rocks of crust of earth by certain physical and chemical agencies of the atmosphere is known as। मतलब क्या है कहने का, ये प्रोसेस जो है वो नेचुरली होती है, अपने आप होती है, जिसमें जो भूपर्पटी की चट्टाने हैं, जो सरफेस पे जो चट्टान है, जो रॉक्स हैं, वो क्या होती हैं, वो टूटती हैं, वो अपघटित होती हैं, डिकम्पोज होती हैं, तो हम उसको क्या बोलते हैं। तो इसका जो आंसर है काफी इंपॉर्टेंट है, वेदरिंग, ये आपने पढ़ भी रखा है, मैंने आपको पढ़ा भी रखा है, और बायोलॉजी इसमें ज्योग्राफी में भी सर ने एक्सप्लेन कर रखा है। चलिए ये क्वेश्चन करते हैं। इन्होंने आपको ये कुछ इधर जो है ये एंजाइम है, प्रोटीन है, और यहाँ पे प्रोसेस है जो होती है, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा, नाम से थोड़ा बहुत पता लग जाएगा, आप पता लगा पाओगे। जैसे सबसे पहले बात अगर मैं करूं हेलिकेस की, हेलिकेस क्या करता है, ये जो ये जो डीएनए है ना, ये डबल हेलिक्स की तरह काम इस तरह होता है। तो डीएनए को अगर खोलना है इसका डबल हेलिक्स, आप हेलिकेस यूज करते हो। तो हेलिकेस क्या करता है, डीएनए डबल हेलिक्स को खोलने का काम करता है, उसको खोलता है। तो फर्स्ट का हो गया डी, और फर्स्ट का डी आप देख सकते हो, सॉरी एक सेकंड एक सेकंड, अच्छा सॉरी, आपके पास चार चीजें हैं, हेलिकेस, आरएनए प्राइमेस, <clears throat> हाँ तो फर्स्ट का हो गया आपका डी, ठीक है। इस अब फर्स्ट का डी सिर्फ एक में ही है, ऑप्शन सी में, तो यही आपका करेक्ट आंसर होगा, लेकिन बाकी सब भी डिस्कस कर लेते हैं। सेकंड, आरएनए प्राइमेस क्या करता है, आरएनए प्राइमेस आरएनए के प्राइमर को सिंथेसिस करता है, प्राइमर को संश्लेषित करता है। तीसरा है डीएनए पॉलीमरेज। डीएनए पॉलीमरेज जो है वो क्या करता है, न्यूक्लियोटाइड पॉलीमराइजेशन, यानी जो न्यूक्लियोटाइड है उनको जोड़ने का काम करता है। और डीएनए लाइगेज क्या करता है, नए डीएनए को पुराने डीएनए से जोड़ने का काम करता है DNA ligase. Which of the following acids make up 55 to 80% of olive oil, making it a good choice for most cooking methods? इनमें से कौन सा तेल है जो जैतून के तेल का इतना हिस्सा बनाता है और सबसे अच्छी चीज है, इसीलिए हम इसको यूज करते हैं कुकिंग पर्पस के लिए, वो ओलिक एसिड है। ओलिक एसिड सबसे हेल्दी एसिड्स में से एक है।
पेक्टिन जो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? फ्रूट्स की फर्मनेस और सॉफ्टनेस के लिए, यानी जो कठोर या कोमल कोई भी फल होगा तो उसके लिए पेक्टिन जिम्मेदार होगा। ये कौन सी एसिड का बना हुआ होता है, मेजरली कौन सा एसिड होता है? तो इसके अंदर होता है गैलेक्टुरोनिक अम्ल, गैलेक्टुरोनिक एसिड होता है इसके अंदर, पेक्टिन के अंदर। इथेनोइक एसिड सिनोनियम है कौन से एसिडिक लिक्विड का? वो ये पूछ रहे हैं आपसे, इथेनोइक अम्ल किस अम्लीय तरल का पर्यायवाची है? ये कई बार मैं आपको बता चुकी हूँ और आगे भी आप पढ़ सकते हो। रसोई घरों में बेसिक सीजनिंग यानी हर जगह आप यूज करते हो, खाना पकाने में यूज करते हो, तो इथेनोइक एसिड होता है विनेगर में, सिरके में, इसको एसिटिक एसिड भी बोलते हैं। Who received the Nobel Prize for his research in the stereochemistry of organic molecules and reactions in 1975? 1975 में कार्बनिक अणुओं और अभिक्रियाओं के त्रिविम रसायन, यानी उन वो कैसे जब रिएक्शंस होती हैं तो कैसे स्ट्रक्चर जो है वो बनते हैं, कैसे स्ट्रक्चर आपको दिखेंगे, उनकी ज्योमेट्री क्या होगी, उनके बारे में पढ़ाई के लिए, उनके बारे में पता लगाने के लिए किसको नोबेल प्राइज मिला था 1975 में। तो ये जो मिला था ये मिला था आपको व्लादिमीर प्रीलोग, इनको। Who along with Arthur Compton received Nobel Prize in 1927 for the development of cloud chamber for the detection of charged particles? अवशेषित कणे यानी जो चार्ज पार्टिकल्स होते हैं जिनमें आवेश होता है, उनको पता लगाने के लिए कि क्लाउड चैम्बर में यानी कहीं पे किसी चैम्बर में इनका कैसे पता लगाया जाएगा, इसके पढ़ाई के लिए आर्थर कॉम्पटन को 1927 में नोबेल प्राइज मिला था। पर इनके साथ और किसने ये नोबेल प्राइज शेयर किया था? तो ये किया था चार्ल्स विल्सन ने। Which of the following pairs is incorrectly matched? इनमें से कौन सा जो पेयर है वो इनकरेक्टली मैच्ड है, आपको ये बताना है। एक्रिलोमेगली, एड्रीनालाइन, यही इनकरेक्ट है, ये एड्रीनालाइन से कैसे भी रिलेटेड नहीं है। डायबिटीज इंसुलिन से रिलेटेड है, बिल्कुल सही। कशिंग सिंड्रोम कोर्टिसोल से रिलेटेड है, कुशिंग सिंड्रोम जो है गोइटर थायरोक्सिन से रिलेटेड है, लेकिन एक्रिलोमेगैली एड्रीनालाइन से रिलेटेड नहीं है। Who found an empirical relationship between half life of alpha decay? ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा है जब भी जो रेडियोधर्मी पदार्थ होते हैं उनकी हाफ लाइफ होती है जब वो बिल्कुल आधे बचते हैं, तो उनकी लाइफ और उनकी एनर्जी, उनकी ऊर्जा के बीच में रिलेशनशिप किसने बताई थी? तो ये बताई थी गीगर और नटल ने। काफी इंपॉर्टेंट है और ये नाम भी काफी फेमस है, तो ये ध्यान से कर लीजिएगा। कौन सा सफिक्स यूज करते हो यानी कौन सा प्रत्यय आप यूज करते हो जब सीएचओ ग्रुप जुड़ा हुआ होता है किसी रिंग से या हेटेरो एटम से, यानी किसी भी रिंग से अगर सीएचओ जुड़ गया तो आप लास्ट में क्या चीज जोड़ते हो? तो हम जोड़ते हैं कार्बल्डिहाइड।
What is the colour of flame when unsaturated hydrocarbon burn? जब असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जलते हैं तो ज्वाला का कौन सा रंग होता है? तो मैं आपको बता दूं येलो, क्योंकि वो इनकम्प्लीट कंबशन होता है, आधा अधूरा जलते हैं वो, तो इनकम्प्लीट कंबशन की वजह से येलो फ्लेम होती है, येलो कलर की फ्लेम होती है, और सूट यानी जो काला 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 धुआं होता है वो भी निकलता है। चलिए फिर से केमिकल आपके फटाफट से हम ये करते हैं तो बहुत आसान है, आपको ग्रुप बताना है। तो देखो जो सबसे पहले पता है ना उनकी बात करते हैं। जैसे नोबल गैस है, अक्रिय गैस है, ये कौन सी होती है? ग्रुप 18, तो फोर्थ का हो गया ए। हेलोजन होते हैं ग्रुप 17, थर्ड का हो गया बी, तो थर्ड का बी और फोर्थ का ए आपका एक में ही है। फर्स्ट का डी हो गया, जो एल्कली मेटल्स हो गए ग्रुप वन हो गए, और जो एल्कलाइन अर्थ मेटल्स है वो ग्रुप टू हो गए। What is the atomicity of chlorine? Chlorine की एटॉमिसिटी बतानी है। देखो क्लोरीन मिलती है सी एल टू की तरह, तो कितने एटम्स जुड़े हुए हैं एक साथ? दो, तो डाई एटॉमिक है, द्विपरमाणुक है। In the early nineteenth century who demonstrated that there are 14 space lattices or regularly repeating arrangements of points in space that differ in symmetry and geometry? 19वीं शताब्दी की शुरुआत में वो कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये बताया था कि 14 आकाशीय जालक जो स्ट्रक्चर होता है क्रिस्टल का वो 14 तरीके का होता है और सारे बिंदु वापस अपने आप को रिपीट करते हैं, समरूपता और ज्यामिति में भिन्न होते हैं। तो ये बताया था ऑगस्टे ब्रेविस ने, तो ऑगस्टे ब्रेविस इसका करेक्ट आंसर हो। In which method of cooking is food heated slowly over the source of heat? कौन से विधि में पहले खाने को धीरे धीरे पकाया जाता है, उसके बाद ज्यादा गर्म करते हैं, high heat and air convection किया जाता है, यानी आप कह सकते हो कि वायु संवहन, यानी उसमें हीट पास करते हैं और जगह बदलते रहते हैं खाने की हीट के ऊपर, तो वो कौन सा है? वो होता है spit roasting. Butane two ol कौन सा अल्कोहल है? ब्यूटेन टू ऑल कौन सा अल्कोहल होगा? ये होगा प्राइमरी अल्कोहल। देखो ब्यूटेन का मतलब है चार कार्बन एटम है, दो का मतलब है दूसरे ग्रुप पे OH है, तो ये जिससे अटैच है इसके अंदर कौन सा अल्कोहल आएगा? ये आएगा प्राइमरी अल्कोहल, क्योंकि ये जिससे अटैच है वो सिंगल कार्बन एटम है। चलिए गौचर डिसीज किस कौन से एंजाइम से रिलेटेड है? गौचर डिसीज, तो गौचर डिसीज रिलेटेड है ग्लूको, ये इससे ग्लूकोसेरिब्रोसाइडेस से, तो गोचर डिसीज का हो गया ग्लूकोसेरिब्रोसाइडेस। ये वो क्वेश्चन है जो बहुत कम एस्पिरेंट्स ने इसको अटेम्प्ट किया होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं हंटर सिंड्रोम की। हंटर सिंड्रोम से रिलेटेड जो एंजाइम है वो है आइड्रोनेट टू सल्फेटेज। तो सेकंड का हो गया आपका सी। टे सैक्स जो रोग है, टे सैक्स रोग, जो टे सैक्स डिसीज है वो हो गया रिलेटेड आपका हेक्सोसेमिनिडेज से। आप अगर वर्ड भी थोड़ा मैच करोगे ना, सेक्स और सेमिनिडेज से आपको सही, आपको रिलेटेड दिखेंगे। और फोर्थ, लेकिन ऐसे क्वेश्चंस अगर आए तो गैसेस मत मारो, तुक्के बिल्कुल मत मारो, क्योंकि ये बहुत ज्यादा हाई चांसेस होते हैं कि गलत ही होंगे। फिनाइल केटोन्यूरिया जो ये रिलेटेड है वो है फिनाइलिन और हाइड्रोलेज से, तो यानी फोर्थ का हो गया ए। तो इस तरीके से आपको जो करेक्ट आंसर हो गया वो हो गया option A. The characteristic garlicky odour of garlic is, जो लहसुन के अंदर जो स्मेल आती है वो मेन किस कारण की वजह से आती है, तो वो आती है कॉपर की वजह से, उसमें कॉपर के आयंस होते हैं। Which actinide discovered by Glenn T. Seaborg in 1940s used as heat source for sensitive electrical components in satellites as well as a power source for satellites? वो कौन सा एक्टिनाइड तत्व है जो 1940 में सीबॉर्ग ने डिस्कवर किया था, जिसको आप हीट सोर्स की तरह, उष्मा के स्रोत की तरह आप यूज करते हो सैटेलाइट्स में भी और हर जगह, तो वो है आपका plutonium. Which of the following is used to chemically test starch? Starch को टेस्ट करने के लिए आप क्या चीज यूज करते हो? आप यूज करते हो iodine solution. Iodine solution blue black colour का हो जाता है, पर्पल कलर उसमें आ जाता है अगर कहीं पे स्टार्च है तो। तो गाइज ये थे सभी chemistry के क्वेश्चन। आई होप बहुत कॉम्प्लिकेट क्वेश्चंस भी थे, बट ऐसे क्वेश्चंस पे स्ट्रेस करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस सभी लोग छोड़ते हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे आएंगे ही जीएस में जो आपको छोड़ने होंगे। बात करते हैं बैच की, तो आप आज ही rbe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और आपके पास बहुत सारे बैचेस हैं। मैथ्स का बैच है, जीएस का एक कंप्लीट बैच है अलग, इंग्लिश का अलग बैच है, रीजनिंग का अलग बैच है, और अगर आपको सभी बैच कंबाइन चाहिए, इसी के साथ हमारा ऑफिस का बैच है जहाँ पे आपको चारों बैचेस कंबाइंड फॉर्म में मिल जाएंगे और बहुत रीजनेबल रेट, आपको बहुत ज़्यादा प्राइस भी आपको कम लगेगा। इसी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। Till then have a good day and good bye.